और अगर मैं इसको एंटिक्लोगवेस करूंगी तो क्या होगी मेरी शाही क्या होगी बाहर निकलेगी निकलेगी लेकिन अगर मेरी शाही ऐसे ऐसे में पेनिटेट करूंगी तो वो प्रोड़क क्या होगा अंदर चला जाएगा तो हमें क्लिंजर क्या करता है हमारी गंदगी को बहार निकालता है हम सही टैक्निक से काम करेंगे तो हमें awesome results मिलेगा तो cleansing हमेशा कैसे करना clockwise पूरे face पे clockwise anti-clockwise cleansing होनी चाहिए मिने बहुत repetition को देखा है कुछ भी कर रहे है करती है जुट नहीं सही है और फिर result नहीं मिलता इसके लाल हो जाती है सबसे पहले हमें अपना तरीका बदलना है टैक्निक बदलनी है जब तक हम सही टैक्निक पर वर्ट नहीं करेंगे हमारी इसके डैमेज की डैमेज रहेंगी क्योंकि और यह जो इसके प्रोड़क है यह हमारे स्किल को पीएज बैलेंस करता है जो डारेक्ट दर्विश तक जात है और उसके बार जो भी आपको प्रॉब्लम है नमीता मैं से पूछी है और कोई भी क्लाइंट आपके पास से बगर रिजल्ट लिए नहीं जाएगे इसे माई गारेटी और आप भी इतना पावर्फुल हो कर उनको बोलिए मैं आपके पिंपल जाएंगे बस मैं जो बोलती क्यों करिए ऐसे नहीं किसे फेशल कर दिया और हो गया आप उसको हों किया देगे कि आधा काम कॉल करता है पेशल और आधा काम डायट और आधा काम मॉस्ट्राइजर फिंजर और टोनल यह तीन चीज़ अकर हमने अपनी जिन्दगी में सहीं किया तो हमें ना तो हैल्थ इ इशू होगी और यह चीज़ करने की हमें प्रेंट करना चाहिए तो यह जो भी प्रोड़क है वो सीदा प्रीज को बैलेस करता है और डर्मिस तक जाता है इसलिए यह प्रोड़क्स दुनिया का सबसे आउसम प्रोड़क है और इसे एवर्ड विला हुआ है आप गुगल प तो हमें क्या करना है माउट तो माउट इसका प्रचार भी करना है ताकि अच्छी चीज़े लोगों तक बहुँचे और अच्छी चीज़े कौन पहुचा सकता है हम ताकि हमारे क्लाइन कहां रहे हमारे परस नागी डॉक्टर के पास है अभी क्या होता है कि आप खुद क्या तो नाओलिज नहीं राइट इसे हम फाइट वी कर सकते हैं बड़ हमें आप देख रहे हैं किपूट एक कॉंटिटी लिया है और कितनी शाइन आई है स्केंट पर देख रहे हैं और कितने हलके हाथों से रहे हमें स्केंट के बहुत छुट-छुटी टीशू से अरी स् प्रोब्रम्स आती है अगर हम फेशल ठंग से नहीं करते तो हमारे ओपन पोर्च हो जाते हैं आपको किसी को पता है कि ओपन पोर्च होते क्यों है और फिर पैक कैसे होते हैं यह बहुत सारी पोर्च होगी जिसके ओपन पोर्च होगे और उन्हें ही नहीं पता होगा किसे पैक कैसे करते हैं आते हैं क्लाइंट आपके पास क्या बोलते हैं मैं बहुत ओपन पोच हो कहा है कैसे इसे पैक कर दे तो कैसे करते हैं आप लोग ओपन पोच अगर बहुत सारे क्लाइन को है तो उसे आप लोग बन कैसे करते हो बताओ पामित रहेगा किसी को पता है कि नहीं पता है बहुत अच्छी जानकरी है आपको क्लाइन को बताने के लिए, जब आप खोटको नॉलज दे रहेंगा तो आपको सटीश्वक्षान नहीं दे सकते, दे सकते हो क्या, आपको हर problem मालूम होनी चाहिए हर problem का solution मालूम होना चाहिए और इसके लिए आप please रमेता जी को thanks भोलो क्योंकि आज आपको problems क्यों होती है आपको बता चल के ना हमारी skin में problem क्यों होती है क्यों होती है pH label होने के कारण ठीक है हमारा pH क्योंकि हर skin का pH तो आप लोगों को आज पता चला है कि इसके प्रोब्लम क्यों होती है क्यों होती है, जोर से बोलो आज आपको कोई भी क्लाइन को बता सकते है बता सकते हैं, union क्लाइन को भी नगीघए रहा वह हे मैं को knowledge है राइट? सबसे पहले है, क्लाइन टाथ है इसके परोब्लम है तो आपको क्लाइन को बताना है कि मैं, आपको जब आप कुछभी चीज अगर आप बता के क्लाइट को दोगे ना तो क्लाइट बुछ जी लेगा राइट जब आप क्लाइट को बताओगे कि मैं आप किसके में यह यह प्रॉब्लम है और यह प्रॉब्लम ऐसे दूर हो सकती है तो सामने वाला क्या करेगा पक करेगा लेगा किरी लेगा और आप उसको वह product देगी क्या करेगा उसकी ही problem को solve करेगे अगर आप के ही पैनी सबको क्या करना है खुद के उपर apply करना है जम तक आप खुद ठीक नहीं होगे तो client क्या बूरेगा मैं आप अपनी स्किन तो देखें मैं ज्यादा नहीं हां इसको आप राय से इसको आप राय से पोच लीजिए ओक्या आप देखिए इधर आईए अब आप बन करें चुए अब चुए क्या मैंसे साथ इसे चुओ आप देखिए मैं इसलिए इनको बुला रहे हूं क्योंकि मैं जान चुकी हूं इनको बिल्कुल भी स्किन का लॉलेज नहीं है राइट अब जब जिस चीज़ पे काम करते हैं ना तो हमें पता रहना चाहिए कि वो इसकी ड्राय है सॉपनेस है आप लोगों को वर्क्शॉप ले नमीता प्लीज वर्क्शॉप लीजिए स्किन का नॉलेज होना बहुत जरूरी अच्छा आपको कैसी लग रही है स्किन अभी दूर से सिंपल फेश वास किया है इनोंने मैं पिक भी दिखाऊंगी आपको पहले इनके जो यह थे यह दीखनी रहते राइट राइट इनके पहले जो पिक्मेटेशन थे वो दीखनी रहते क्योंकि इनकी जो इनकी खुद की स्किन है वो और पिक्मेटेशन क्या हो गय थे एक हो गय थे मर्ज हो गय थे इनकी स्किन टैन हो गय थी और यह के कारण जब यह आई थी आपने दिखा होगा सब ने इनको यह पेवर्ट किया है राइट बहुत पास से लेखा था इनको ठीक है तो इनकी स्कीन में यह पिग्मेंटेशन दिख नहीं रहे थे अब दिख रहे हैं क्यों जैसे ही मैंने इनको फॉम क्लिंजर दिया इनकी जो इ किसी को दिखोंगी नहीं लेकिन जैसे ही मैं वाइट की तरफ जाओंगी तो मैं अलग से दिखोंकी से मदोगी है आपके इनकी दिखो और इसे ऐसे सिकिन क्या है ये और मैं आपकी स्कीन यहा सै और नहीं हो स्कीन में ऐसे चमप जाए जिए साल लग रहा था लग रहा था? देखो सबसे अच्छा कोई बता सकता है जिसने इसको फिल किया है राइट जब इन्हें फोम क्लेंजर लगा तो इनकी जो एक इसकित क्या हुई एकदम से रिमूव हो गई और जो इनके दाग है वो एकदम एक्स्टरनलर दिखने लगए ठीक है अब उसके बाद हमने डेप क् करता है वोस具 काम करता हमारा डेप क्रिंजर करता है हमारे और जो रोमक् अदर को रहते हैं यह चमह होंकि क्या होता है एकने का रूप ले ले त है गयो हो गया करता है उसके अंदर tomar bag डस को बाहर क्लीन करता है तब ही तो हमारा उंहें प्रोड़ेक्ट मुटम roast region inhaud स्कीम ठूड़ी सॉस्ट हो लिए एक्दम दूर से भी स्कीम चमक रह tio गाइए चुम करेंगे जन ही यह उनकAL होता है यह एक पर अप्लाई करना है और विदिन फाइफ मिनट्स छोड़ देना है उसके बाद फिर अमने वीडियो देखा है ना और उसके रिज्वेंट भी देखा है राइट लगां और इनके पर शुस्रा टीटमेंट और उनके पर तुस्रा टीटमेंट लाइटी कि और यह बहुत कम कॉ सब्सक्राइब चली गई और एक के बाद एक फुरी वादा प्रोड़क यूज कर रहे हैं तो आप ही जालो आपकी स्कीन और आज के दिन इस प्रोड़क में जो अगर इस प्रोड़क को और फेरिका नमीता मैं के पास तो नमीता मैंडम उसको आज के लिए डिसकाउट देन जल्दी सेल हो जाता है आप जैसे ही इसको मतलब बहुत कम मिलता एगी आने में इसको टाइफ उव जल्दी सेल हो जाता के तो आपको अगर चाहिए तो इसके ओरिन नमीता मैं आपके पास लिगवा दिजेगा तब यह है इंडिया से बाहर से आएगा ऐसा नहीं कि मैं घर म कितने सुन्दर तरीके से आती है, राइट, अगर मैडम ने सिरियसली, अगर मैडम चाहती है कि मेरी स्किन रियल में अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि आप लोग जब बहुत ज़्या स्किन खराब होती है न, तो आप प्रेटिशन हो के खुद जाते हैं डॉक्टर के पास, जा जात में पॉर्ड है, इस तरीकों इसे 5 मिनिट्स वार सकते हैं तो ये 5 मिनिट्स वार सकते हैं तो ये 5 मिनिट्स वार लाइट में दियाता हूं